जय हिंद एवरीवन, सभी को जय हिंद। उम्मीद करता हूं प्यारे दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और एक और गवर्नमेंट जॉब की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा हमारे चैनल पे हर रोज़ सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट की कोई भी भर्ती आती है तो पल पल की अपडेट आती रहती है। यहाँ पे भी हम बात करेंगे दोस्तों एक और भर्ती के बारे में। श्री माता वैष्णो देवी बोर्ड की तरफ से एक और भर्ती निकल के है दोस्तों, ठीक है। और ये जो वैकेंसी है सरकारी नौकरी है दोस्तों, और गुड न्यूज़ निकल के दोस्तों, सरकारी नौकरी लाइफ टाइम यानी कि नब साठ साल तक की ये जॉब रहने वाली दोस्तों, आप सभी को मैं बता दूं। और ये गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है, ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये जो यूनिवर्सिटी है कहाँ से ये वैकेंसी निकल गई है, जैसा कि आप सभी को पता होगा श्री माता वैष्णो देवी जम्मू कश्मीर की ये यूनिवर्सिटी है, बोर्ड है, वहाँ से ये वैकेंसी निकल के आई है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहने वाली है, 2024 की ये भर्ती निकल के आई दोस्तों। इस भर्ती में मेल एंड फीमेल दोनों के दोनों कैंडिडेट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियली नोटिस आउट हो चुका है गाइज। और एज की हम बात, बात करेंगे, 18 से लेकर 40 साल तक स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। और हमारा जो चैनल है सरकारी jobs, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। अगर गूगल पे आप, यूट्यूब पे आप सर्च करोगे एट द रेट सरकारी jobs तो आपको तुरंत सारी की सारी वीडियोज़ है हमारी आ जाएगी। क्योंकि बार बार स्टूडेंट के मैसेज आ रहे थे कि चैनल सर्च में नहीं आ रहा, तो आप सर्च करोगे एट द रेट सरकारी jobs तो हमारा चैनल ऊपर ही आ जाएगा, या फिर अजय फौजी ब्लॉगर के नाम से सर्च करोगे तब भी आ जाएगा, या फिर अजय ऑफलाइन भर्ती तब भी आ जाएगा गाइस, ठीक है। तो चलते हैं आज की ऑफिशियली लेटेस्ट भर्ती की ओर। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, जय माता दी, सभी को जय माता दी। श्री माता वैष्णो देवी की जो बोर्ड है वहाँ से वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे मैं आप सभी को दिखा देता हूँ इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है और पे स्केल देख सकते हो। सबसे पहले पे स्केल ही देख सकते हो। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, employment notice for the post of junior assistant की पोस्ट है, ठीक है। द पे स्केल लेवल पच्चीस पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ रुपये इसका बेसिक पे रखा गया है, यानी कि इसकी जो पेमेंट मिलने वाली है आपको चालीस प्लस चालीस हज़ार के समथिंग आपको फर्स्ट पेमेंट मिलने वाली है। ओके, और यहाँ पे इसका जो नोटिस है देख सकते हो, यहाँ पे नोटिस दिया गया है, यहाँ पे सिलेबस दिया गया है, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है। सबसे पहले मैं आपको इसका जो नोटिस है वो दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे पहले ही डाउनलोड किया था, तो यहाँ पे ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ गाइज। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, ठीक है।
बिल्कुल रियल है, कोई भी फेक नहीं है। यहाँ पे जो वैकेंसी निकल के है पंद्रह वैकेंसी निकल गई टोटल। यहाँ पे कितनी वैकेंसी निकल गई, पंद्रह टोटल वैकेंसी निकल के आई है दोस्तों, ठीक है। जूनियर असिस्टेंट की पद पे वैकेंसी निकल के है और पे लेवल देख सकते हो पच्चीस पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ रुपये इसका बेसिक पे रखा गया है। यहाँ पे बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। Graduation graduation with one year diploma computer application, यानी कि आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, यानी कि बीए पास, बीएससी पास या बीकॉम पास स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और किसी भी इंस्टीट्यूट से आपके पास वन ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर का, ठीक है। कंप्यूटर का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, ये चीज़ कंपलसरी है। और आपकी जो टाइपिंग स्पीड मांगी गई है पैंतीस वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड मांगी गई है। और जो कि यहाँ पे तीन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है रिलेटिव फील्ड से। अगर जिस भी स्टूडेंट के पास में ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है जूनियर असिस्टेंट का, तो व्हाट्सअप पे मैसेज कर लेना। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पे जाके आप लोग मैसेज कर सकते हो गाइस, ठीक है, क्योंकि एक्सपीरियंस की वजह से स्टूडेंट रह जाते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पे मैसेज करके आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अच्छी खासी वैकेंसी निकल गए है, एक्सपीरियंस होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, कंपलसरी है, तभी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऐसी अपडेट आपको कोई नहीं देगा दोस्तों। और इस भर्ती में ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी राज्य किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप सभी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एज के बारे में बात करेंगे दोस्तों, एज 18 से लेके 40 साल तक कैंडिडेट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं, ओके। और आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है वो भी मैं आपको बता दूं। सबसे पहले आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा गाइज, ठीक है। और इसका जो एडमिट कार्ड है आपका फरवरी माह में ही जारी हो जाएगा, इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना, फरवरी में या फिर मार्च में इसका जो आप सभी का एडमिट कार्ड भी जारी हो जाएगा। और इसका यहाँ पे देखिएगा टाइपिंग स्पीड पैंतीस वर्ड पर मिनट मांगी गई है दोस्तों, ठीक है। और नेक्स्ट स्टेज अगर आप टाइपिंग स्पीड में पास हो जाते हो तो आपका यहाँ पे रिटन टेस्ट के लिए कॉल लेटर है वो भेज दिया जाएगा, ठीक है। The candidate of successful qualify the typing test will be call for written test, ठीक है। तो रिटन टेस्ट होगा जो कि यहाँ पे देखिएगा अस्सी क्वेश्चन आने वाले हैं टोटल, ठीक है। और यहाँ पे सिलेबस के बारे में मैं जानकारी दूंगा दोस्तों। और ज़ीरो पॉइंट पच्चीस इसकी नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा पर्सनल इंटरव्यू रहने वाला है, ठीक है। क्या रहने वाला है, पर्सनल इंटरव्यू भी है इसमें।
पर्सनल इंटरव्यू भी रहने वाला है गाइस, जो कि यहाँ पे देखिएगा रिटन टेस्ट के बाद जो कि एक सीट पे, एक सीट पे यहाँ पे तीन कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, यानी कि देख सकते हो दोस्तों पंद्रह सीट पे कितने कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी आपका क्या होने वाला है, जिस भी कैंडिडेट का, जिस भी कैंडिडेट का यहाँ पे अच्छा, जिस भी कैंडिडेट का अच्छा पेपर अच्छा गया है और टाइपिंग टेस्ट अच्छा गया है, मेनली तो पेपर होता है, पेपर के ऊपर है। अगर आपका इंटरव्यू में तो नॉर्मली चीज़ें पूछी जाएगी, ठीक है, नाम वगैरह यही चीज़ें होती है इंटरव्यू, ठीक है, और इंटरव्यू का कोई भी नंबर नहीं मिलने वाला। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट हैं, ठीक है, इस एड्रेस पे आपको भेजना है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये इसका एड्रेस है, C M V D S B central officer office Katra Jammu and Kashmir, ठीक है। इस एड्रेस पे 25/1/2024 तक आप सभी को इसका सेल्फ अटेस्टेड कॉपी डॉक्यूमेंट आपको भेजने हैं। यहाँ पे देखिएगा जो भी इसका बायोडाटा है जो कि मैं आपको दे दूंगा, इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके ले सकते हो, ठीक है। और क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट यानी कि डिग्री और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वो भी कंपलसरी है, ठीक है। और बर्थडे सर्टिफिकेट ये आपके पास है तो ठीक है, वरना कोई बात, बात नहीं है, दसवीं की मार्कशीट चल जाएगी। दो, दो self attested passport size photo और डिमांड ड्राफ्ट है जो कि यहाँ पे दो सौ रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट देना पड़ेगा, इस चीज़ का भी जरूर ध्यान रखना। और इस नाम से आपको बैंक ड्राफ्ट कटवाना है, डिमांड ड्राफ्ट कटवाना है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों दिया गया है, ओके। और इस वेबसाइट पे जाके आप सभी टाइम टू टाइम चेक कर लेना। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के लिए कॉल लेटर भेजा जाएगा, रिटन टेस्ट के लिए और पर्सनल इंटरव्यू के लिए लिस्ट है वो भेजी जाएगी दोस्तों, ठीक है। और ये पाँच एक दो हज़ार चौबीस का ही नोटिस दिया गया है गाइस। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा दोस्तों एप्ली सिलेबस भी देख सकते हो। यहाँ पे सिलेबस का मैं आपको दिखा देता हूँ। सिलेबस के ऊपर क्लिक करेंगे, सिलेबस के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ गया है और यहाँ पे सिलेबस देख सकते हो। रिटन टेस्ट का जो सिलेबस दिया गया है, जनरल इंग्लिश जो कि पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं, पंद्रह मार्क के आने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद जनरल अवेयरनेस आएगी पच्चीस नंबर की, ठीक है। Shri Mata Vaishno Devi cultural and ये आएगा पंद्रह नंबर का, ठीक है। उसके बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड आएगा दोस्तों दस नंबर का। उसके बाद कंप्यूटर एप्लीकेशन आएगा जो कि पंद्रह नंबर का। टोटल अस्सी नंबर का यहाँ पे पेपर आने वाला है और बीस नंबर का इंटरव्यू आने वाला है गाइस, ठीक है। इंटरव्यू नॉर्मली होगा लेकिन इंटरव्यू आपका अच्छा जाना चाहिए, ठीक है।
तो यहाँ पे देख सकते हो इंटरव्यू में क्या क्या पूछा जाएगा और सिलेबस यहाँ पे देखिए सीरीज वाइज दिया गया है, देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। और इसके बाद मैं आपको सिलेबस भी, इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेते हैं। मैं जो इन्फॉर्मेशन दूंगा कोई भी यूट्यूब चैनल वाला आपको इन्फॉर्मेशन नहीं देगा। ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, बायोडाटा है, ये भी आप फॉर्म भर के भेजना है दोस्तों, ठीक है। सारे के सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं, जल्दी से जाके फॉर्म भरिएगा, ठीक है। और लास्ट डेट मैंने आप सभी को बताई दी है दोस्तों, लास्ट डेट मैंने आप सभी को बताई दी है, 25/1/2024 की लास्ट डेट है। ऑल इंडिया से कैंडिडेट है वो सभी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जल्दी से जाके आज ही फॉर्म भरिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you guys.